विकास कार्यों में धन की कमी नहीं, यह जुमला हम हर बार सरकारों से सुनते हैं, पार्टी कोई भी हो, सरकार कोई भी हो, लेकिन इस बार लग रहा है कि विकास ही नहीं, सरकार की योजनाओं में भी धन की कमी आ रही है। एससी एसटी वर्ग के विद्यार्थियों के लिए दी जाने वाली छात्रवृत्ति अटक रही है कई जगह। एक जगह पत्रक भी चिपकाया गया है, आप देख सकते हैं, जिसमें कहा जा रहा है कि जो पैसे का अभाव है, बजट का अभाव है, इसके चलते छात्रवृत्ति रोकी गई है। Rajasthan अब चुनाव के मोड में है और अगर ऐसे हालात बने तो निश्चित तौर पे सरकार को दिक्कत हो सकती है। यही नहीं, एक और पत्रक हम आपको पढ़वा रहे हैं जिसमें आप देख पा रहे हैं कि राजीव गांधी युवा मित्र, जिनके भरोसे पे सरकार का प्रचार अभियान चल रहा है, गहलोत सरकार का खास करके, और लंबे समय से वो काम कर रहे हैं। इस पत्र में साफ लिख रहे हैं कि उन्हें भुगतान या अन्य उनकी जो मांगे हैं उनको लेके फिलहाल किसी तरह का कभी भी कोई ध्यान नहीं दिया है। हालांकि इसमें भुगतान की बात नहीं है, भुगतान की बात छात्रवृत्ति में है, लेकिन राजीव गांधी युवा मित्र एक बड़ी रीढ़ माने जाते हैं गहलोत सरकार की, जो तमाम योजनाओं का like, share, tweet, retweet, dislike करना दूसरों को समेत तमाम तरह के उनको टास्क दिए जाते हैं और इस काम को पूरा करते हैं मुख्यमंत्री के जो सोशल मीडिया सलाहकार हैं वो। और अब उन्होंने चेतावनी दे दी है कि अगर कोई भी मांग नहीं मानी गई तो वो इस काम को बंद कर देंगे। देखना है इसका असर क्या होता है, और असर तो बड़ा होगा ही। इसी बीच राहुल गांधी ने एक इंटरव्यू दिया है दिल्ली के एक मीडिया हाउस के फंक्शन में। बात करते हुए उन्होंने कहा कि हम छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश जीत रहे हैं, Rajasthan में थोड़ी टक्कर है। मतलब कि राहुल गांधी की नजर में Rajasthan को लेके शक शुबा अभी कायम है। ऐसे में साफ है कि congress और Rajasthan सरकार के मुखिया की ओर से जो दावे किए जा रहे हैं उन दावों में सच्चाई थोड़ी कम है। जबकि राहुल गांधी उस इंटरव्यू को करने से पहले Rajasthan में अपने कार्यकर्ताओं, बूथ लेवल के कार्यकर्ताओं को संबोधित करके ही गए हैं। ऐसे में पार्टी के जो अघोषित मुखिया हैं, घोषित मुखिया मल्लिकार्जुन खड़गे हैं, पूर्व अध्यक्ष के नाते राहुल गांधी अक्सर खड़गे से ऊपर तरजीह पाते रहे हैं, कल भी ऐसा देखने में नजर आया। लेकिन राहुल गांधी का यह कहना कि Rajasthan में फिलहाल टक्कर है, सार्वजनिक रूप से कहना Ashok Gehlot सरकार के मंसूबों पर बड़ा एक पानी जैसी स्थिति फेरती है। लेकिन क्या इस बयान का चुनावों पे असर पड़ेगा? क्या इस बयान का टिकट वितरण में असर पड़ेगा? क्या इस बयान का और भी चीजों में असर पड़ेगा? इसको लेके congress फिलहाल चिंता में है, क्योंकि बजट का अभाव, आपके प्रचार करने वाले तंत्र की नाखुशी और मुखिया का यह बयान तमाम तरह के समीकरण Rajasthan में congress के खिलाफ खोलता है और इन सब पे अटैकिंग मोड में है भारतीय जनता पार्टी। तमाम चीजें राजनीतिक रूप से दिसंबर तक कैसे कैरी कर पाएंगी, यह लगातार देखे जाने की बात है। और इस लगातार देखे जाने के लिए सब्सक्राइब करें thinq 360 को।